लूट तकैती वहत्या के गिरों को आखिरकार गोहाना सी आई ए पुलिस ने दबोची लिया रवी जाकसी गैंग के तीन सदस्यों को पुलिस निग्रफतार करने में काम्यावी हासिल की है इन बंदमाशों ने रोतक जजर सोनीपत के साथ साथ राजस्थान के पाली में दरजन भरवारदात को अंजाम दिया था आरोपियों से तीन अवेध हतियारों वह 29 कार्टूस के साथ कार भी बरामत की गई पुलिस ने तीनों को अधारत में पेश कर चार दिन के रिमांट पर लिया है ये कल शाम में हमारे CIA स्टाफ में जो हमारी इजनिंग चेकिंग अभ्यान चल रहा है उसमें उनकी पेट्रोलिंग चल रही थी तो उनको इन्फोमेशन आई और उनने एक सिलीरियों गाड़ी थी सिल्वर रंकी और विदाउन नंबर प्लेट और उसको उनने चेकिंग के लिए रोका तो उससे ये तीन लड़के मिले हैं और ये तीनों जो हमें पता लगा कि ये रवी जाकसी गैंग के मेंबर्स हैं रवी जाकसी एक इनामी क्रिमिनल हैं आपर और इनसे हमें तीन वेपन भी बरामद हुए हैं एक पिस्टल 30 बोर की विट 16 लाइव राउंड मंजीत से मिली है अरुन से 32 बोर की पिस्टल और 10 लाइव राउंड और अंकित से 315 बोर की पिस्टल विट 3 लाइव राउंड बरामद हुए हैं और साथी साथ ये सिलीरियो गाड़ी जो की सदर रोतक की एक वार्दात है चोहतर बटा 2021 जो मुकदमा है सदर थाने रोतक का स्नाचिंग का उसमें लीथी है और जो उसके बाद ये खुलासा हुआ है अरुन जो है जजजर में एक मॉडर के केस में वॉंटेड है और ये तीनो ही पाली राजस्थान में एक 307 के केस में वॉंटेड है और जजजर में एक पुलिस मुठवेड हुई थी जिसमें ये तीनों इन्वॉल्ड थे साइटी सोनिपत और साइटी गुर्गाओं के साथ इसके अलावा इनके उपर साथ मुकदमे कार्स नाचेंग के भी हैं और इनको अमेजिस्ट्रेट को पेश करके चार दन की रिमांड ली गई है जो भी मामले है वो हर्याना में रोतक जजजर सोनिपत के हैं राजस्थान क राजस्थान के पाली मैं आपको बताया है और जिसमें से तीन लड़के हमें राउंड अप करने हैं यह पकड़े गए और रोतक रोट बाइपास गोहाना से बाकी हम पुलिस की रिमांड हमने चार दन की रिमांड ली है और उसमें हमारी पूछताच होगी और जैसे जो भी पूछताच में निकलता है आपको बताविए पुलिस के अनुसार यह रवी जाकसी के गैंग के बदमाश है जिनोंने करीब दरजन भर गाडियों की नाचिं को कोट में पेश कर चार दिन के पुलिस रिमांड लिया है पुछताच में इनसे अनिसाथियों के बारे में भी पता किया जाएगा पुलिस इस मामले में गहनता से जाच्व पूछताच कर रही है गोहाना से सुनील जिंदल पंजाब केसरी टीवी